Hello friends and welcome back to code YouTube channel. So आज की इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ java 8 के जो most important coding interview question होते हैं, यानी कि जिसमें प्रोग्रामिंग रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आपको एक सिनेरियो दिया जाएगा एंड उसको इम्प्लीमेंट करना होगा यूजिंग java 8 फंक्शनैलिटीज़। सो आज का जो क्वेश्चन रहेगा उसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एक क्लास क्रिएट करता हूँ एंड उसका जो रिक्वायरमेंट है वो रिक्वायरमेंट ये है कि हमारे पास एक लिस्ट रहेगा जिसमें कुछ इंटीजर्स नंबर रहेंगे एंड उसमें से हमें Even नंबर्स फाइंड आउट करना रहेगा। ठीक है, सो पहले मैं एक राइट क्लिक करूँगा, new class find even numbers and publish static button पे क्लिक करके हमें फिनिश करना है। ठीक है, तो ये क्लास फाइल क्रिएट हो गया। इसको मैक्सिमाइज करने के लिए मैं कंट्रोल एम करूँगा, जैसे ये फुल स्क्रीन हो जाएगा। ठीक है, ये कमेंटेड लाइन में डिलीट कर देता हूँ। एंड अभी यहाँ पे हमें क्या बोला था मैंने कि लिस्ट ऑफ इंटीजर रहेगा, तो हम लोग एक इंटीजर का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, लिस्ट का object num list is equal to arrays dot as list of, यहाँ पे क्या पास करेंगे हम लोग, number 1 2 3 4 5 6 7 8 9। एंड इसको हमें करके जो भी हमें कोड को इंपोर्ट कर लेना। ठीक है, तो ये हो गया हमारा नंबर लिस्ट जिसका टाइप रहेगा इंटीजर्स। ठीक है, और ये एक लिस्ट है। अभी इसमें से हमें क्या प्रिंट करना है, find even numbers using java 8। So जब हम लोग विदाउट java 8 क्या करेंगे पहले वो हम लोग देख लेते हैं। विदाउट java 8 तो पहला हमें क्या आता है दिमाग में कि हम एक फॉर लूप लगाएंगे। फॉर लूप के बाद जब भी हम लोग नंबर बाय नंबर इटरेट करेंगे एक एक नंबर को, तो वहाँ पे हमें क्या कंडीशन लगाना रहेगा कि नंबर मॉड 2 इक्वल टू अगर 0 है तो उसका मतलब क्या हुआ, नंबर क्या हो जाएगा, इवन हो जाएगा। बट अगर number mod 2 equal to equal to अगर 1 है तो नंबर क्या हो जाएगा, ऑड हो जाएगा। ठीक है, तो पहले हम लोग सिंपल वे में फॉर ईच लूप लेंगे, for int n colon num open and close curly braces. अभी देखिए यहाँ पे कैसा है, नम लिस्ट है, तो हमें क्या यहाँ पर पास करना पड़ेगा, नम लिस्ट। ठीक है, अभी क्या करेंगे हम लोग, चेक चेक करेंगे यहाँ पे सिस आउट एन, तो क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पे हर एक नंबर जो है वन बाय वन प्रिंट हो रहा है कंसोल में, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। अभी इसी नंबर को हमें क्या करना है, इटरेट करना है और इस पर अप्लाई करना है हमें कंडीशन। सो if block में क्या करूँगा, if num mod 2 equal to equal to अगर 0 है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये Even Number हो जाएगा। ठीक है, इवन। अब इसी नंबर को हम लोग क्या करेंगे, प्रिंट कर लेंगे। कोड को भी रन करते हैं। देखिए 2468। सो हमारे पास जो नंबर लिस्ट है उसमें नंबर 1 टू 9 था एंड हमें जब Even Number प्रिंट करना हो गया तो हमने एक कंडीशन लगा दिया num mod two n mod two equal to equal to zero. So ये हमें क्या हो गया, Even Number प्रिंट होके मिल गया। बट इसी चीज़ को हम लोग अगर विथ java 8 करेंगे, विथ java 8, तो देखते हैं कोड कितना सिंपल हो जाता है, ठीक है। तो java 8 पे क्या करेंगे, पहले हम लोग नम लिस्ट पे स्ट्रीम मेथड अप्लाई करेंगे, num list dot stream dot. अभी हमें क्या करना है, ये जो इफ ब्लॉक था इस ब्लॉक को हम लोग बोलते हैं प्रेडिकेट। बेसिकली प्रेडिकेट क्या करता है, बेसिकली ट्रू एंड फॉल्स जो है रिजल्ट वो देता है हमें, ठीक है। हमें यहाँ पे एक मेथड है हमारे पास फिल्टर करके, और फिल्टर क्या एक्सेप्ट करता है, प्रेडिकेट्स। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि हमारे पास पे जो भी नंबर आएगा उस नंबर पे हम लोग अप्लाई करेंगे कंडीशन कि अगर number mod two equal to equal to zero है तो उस चीज़ को हम लोग क्या करेंगे, प्रिंट कर लेंगे। For each system dot out print L N. यहाँ पे हम लोग क्या यूज़ किए, मेथड रेफरेंस किए, ठीक है। अब इस कोड को हम लोग रन करते हैं, यहाँ पे हम लोग डाल देते हैं sys out यूजिंग java 8 और यहाँ पे विदाउट यूजिंग java 8, ठीक है। इसको मैं रन करता हूँ, देखिए 2468 2468, तो आउटपुट दोनों का सेम है, बट यहाँ पे हमें 3 से 4 लाइन लिखना पड़ा और यहाँ पे एक ही लाइन में हमारा आउटपुट आ गया, ठीक है। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबाना मत भूलिए। मैं ऐसे ऐसे और भी अमेजिंग कंटेंट लेके आऊँगा java interview question के ऊपर, हाइबरनेट के ऊपर, स्प्रिंग के ऊपर और ओरेकल डेटाबेस के ऊपर। सो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए। See you in the next video, till then take care and bye bye.